क्या आप हमेशा दूसरों को खुश रखने की कोशिश करते हैं और हमेशा ये चाहते हैं कि कोई आपसे नाराज़ ना हो? अगर ऐसा है तो ये एक बैड न्यूज़ है। आप लाइफ में कितनी भी कोशिश कर लीजिए, कोई ना कोई आपको डिसलाइक ज़रूर करेगा। Courage to be disliked book के ऑथर Ichiro Kishimi और fumitake koga ने कहा है कि ऐसे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको समझना होगा कि इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। कोई ना कोई हमें डिसलाइक ज़रूर करता है, इसलिए हमें अपने अंदर दूसरों की डिसलाइक को सहने की हिम्मत लानी होगी, तभी हम खुश रह पाएंगे। चाइल्डहुड ट्रॉमा एंड पर्सनालिटी। इस लेसन में ऑथर ने सिगमंड फ्रॉड की चाइल्डहुड ट्रॉमा की फ़िलॉसफी के बारे में बताया है। हमारी आज जो भी पर्सनालिटी है वो हमारे बचपन के ट्रॉमा पर ही बेस्ड होती है। अगर आपको बचपन में बुरे अनुभव हुए हैं तो बड़े होकर भी वो अनुभव आपके सबकॉन्शियस ब्रेन में छुपे रहते हैं। जैसे अगर आपको बात-बात पर टोका गया होगा तो बड़े होकर आप इनिशिएटिव लेने वाले इंसान नहीं बन पाएंगे, क्योंकि आपके अंदर से डर होगा कि इससे लोग आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे। इसी तरह अगर स्कूल में टीचर्स ने आपको कहा होगा कि तुम डफर हो और अपनी लाइफ में कभी कुछ नहीं कर पाओगे, तो ये बात भी कहीं ना कहीं आपके मन में बैठ जाती है और आप एक निराशावादी इंसान बन जाते हैं। आप सिर्फ छोटी-मोटी जॉब से ही संतुष्ट हो जाएंगे और लाइफ में कुछ भी बड़ा करने का नहीं सोचेंगे। इसलिए ऑथर ने कहा कि आप अपने चाइल्डहुड ट्रॉमा से निजात पाने की कोशिश कीजिए। इसके लिए आपको अपने सबकॉन्शियस माइंड को पॉजिटिव अफर्मेशंस देने होंगे। आप रोज़ सोने से पहले ये स्टेटमेंट्स बोलें, पास्ट हमारे फ्यूचर को डिसाइड नहीं करता। कल जो होना है वो मेरे एक्शंस पर डिपेंड करेगा। मैं जैसा भी हूँ अच्छा हूँ। हर इंसान गलती करता है और गलती से ही सीखता है। परफेक्ट तो कोई भी नहीं होता। मैं हर दिन अपने गोल की तरफ एक स्टेप लूँगा और एक दिन सक्सेसफुल होकर रहूँगा। इस तरह हर दिन बोलने से आपका सबकॉन्शियस ब्रेन बचपन के एक्सपीरियंस की जगह नए थॉट प्रोसेस बना लेगा और आपकी पर्सनैलिटी ऑप्टिमिस्टिक हो जाएगी। Don't hate yourself. कई बार लोगों में हीन भावना भर जाती है और वो खुद को हेट करने लगते हैं। ऐसा दो कारणों से होता है, या तो आप खुद को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं या दूसरे आपको क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो इन दोनों ही बातों को बदल दीजिए। अगर आप आज कोई काम नहीं कर पा रहे हैं तो इसके लिए खुद को क्रिटिसाइज़ ना करें। सबसे पहले तो छोटे गोल्स बनाएं, ऐसे गोल्स ना बनाएं जो आपकी पहुंच से बाहर हों। फिर उन गोल्स को हिस्सों में बांट लें। एक टाइम पर एक हिस्से को निपटाने की कोशिश करें। इस तरह से आप हर गोल को अचीव कर लेंगे। अगर शुरू में छोटे गोल्स अचीव कर लेंगे तो इससे आपको खुद भी मोटिवेशन मिलेगा और फिर आप बड़े गोल्स भी अचीव कर पाएंगे। अगर दूसरे लोग आपको क्रिटिसाइज़ करते हैं तो सबसे पहले देखिए कि क्या आपने कोई गलती की है। अगर सच में आपकी गलती है तो उसके लिए अपोलोजाइज़ कीजिए और उस गलती को सुधारिए। अगर कोई काम आपको नहीं आता तो उस काम को सीख लीजिए। इस तरह दूसरे लोग आपको कभी क्रिटिसाइज़ नहीं कर पाएंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई बिना कारण आपकी निंदा करता है तो उसे मन में माफ़ कर दीजिए, ये सोचकर कि वो एक छोटी सोच वाला आदमी है।
Unhealthy competition is bad. आजकल समाज में बहुत सारा कंपटीशन है। हर कोई खुद को दूसरों से आगे देखना चाहता है। इसका नतीजा बहुत से लोग स्ट्रेस में जीने लगते हैं। उन्हें दूसरों की तरक्की से ईर्ष्या होती है, लेकिन ये माइंडसेट आदमी को बीमार कर देता है और आपकी खुशी भी छीन लेता है। स्ट्रेस होने से हमारी बॉडी में एड्रीनालाइन और कॉर्टिसोल जैसे हार्मोन निकलने लगते हैं। ब्लड प्रेशर बढ़ने से बहुत सी बीमारियां लग सकती हैं, जैसे हार्ट बीट का तेज़ होना, जल्दी बुढ़ापा आना, kidney failure, digestion problems, heart attack और भी बहुत सारे ऐसी बीमारी हैं। अगर कंपटीशन की भावना से ये सब मिल रहा है तो फिर ऐसा कंपटीशन किस काम का। इसलिए आज ही अपनी सोच बदलिए। सबसे पहले अपने अंदर ग्रेटिट्यूड की भावना लाइए। इस ब्रह्मांड या गॉड को धन्यवाद कीजिए जिसने आपको इतना कुछ दिया है। अगर हाथ पैर भी सही सलामत है तो इसके लिए भी ग्रेटिट्यूड व्यक्त कीजिए, क्योंकि बहुत से लोगों के पास ये भी नहीं है। सिर पर छत है, खाने को भोजन है, करने को जॉब है, तो रोज़ रात को सोने से पहले और सुबह उठकर ईश्वर को धन्यवाद दें। सिर्फ thank you बोलने से ही आपका दिल खुशी से भर जाएगा, क्योंकि आपके मन को लगेगा कि आपके पास सब कुछ है। तो इसे प्रेयर की तरह रोज़ बोलें। इसके साथ ही सिर्फ अपना काम कीजिए, दूसरों से कंपटीशन की भावना को निकाल दीजिए, तभी आप खुश रह सकते हैं। Wrong thinking create problems. हमारी बहुत सी प्रॉब्लम्स हमारी गलत सोच का नतीजा होती हैं। वास्तव में वो प्रॉब्लम्स होती ही नहीं हैं। जैसे कुछ लोग सोचते हैं कि काश उनकी हाइट और ज़्यादा होती तो बहुत अच्छा होता, शायद उन्हें अच्छा लाइफ पार्टनर मिलता, लेकिन इसमें कोई सच्चाई नहीं है। अच्छा बुरा आदमी एटीट्यूड से होता है, ना कि हाइट से। ऐसे ही कुछ लोग सोचते हैं कि अगर उन्हें ज़्यादा सैलरी मिलती तो शायद उनकी लाइफ और ज़्यादा अच्छी होती, मगर इस बात में भी कोई सच्चाई नहीं है। आपने देखा होगा कि जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा होता है वो उतना ही लालची हो जाता है, उसे कभी संतुष्टि नहीं होती। इसलिए इस तरह की सोच से दूर ही रहें तो अच्छा है। Doing mistakes is okay. बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर वो अपनी गलती मान लेंगे तो शायद लोग उन्हें स्टूपिड समझेंगे, इसलिए वो अपनी गलती मानते नहीं और झूठ बोल देते हैं। लेकिन इससे बात बनने के बजाय और बिगड़ जाती है और दूसरे लोग मन ही मन उनके प्रति गलत सोच बना लेते हैं, क्योंकि आज के डेट में कोई भी बेवकूफ़ नहीं है। इसलिए अच्छा है कि आप अपनी गलती मान लें और अपोलोजाइज भी कर लें। इसे ईगो का इशू ना बनाएं। आप देखेंगे कि गलती मान लेने से दूसरे लोग आपकी और हेल्प करना चाहेंगे, उन्हें आप में एक और ह्यूमन नज़र आएगा और हर ह्यूमन गलती करता ही है। दूसरा, अगर गलती के लिए कोई आपको क्रिटिसाइज़ करता भी है तो इसके लिए तैयार रहें। ये किताब इसके बारे में है। आप में अपनी निंदा सुनने की हिम्मत होनी चाहिए। एक बार की हुई गलती को दोबारा ना दोहराइए, बल्कि इससे आप सीख लेकर अपने जीवन में और भी आगे बढ़ सकते हैं।
पॉजिटिव बिहेवियर। आपको अपने बिहेवियर में दो बातें शामिल करनी चाहिए। पहला, मुझ में हर काम करने की हिम्मत है, और दूसरा, सब लोग मेरे दोस्त की तरह हैं। जब आप इस तरह की सोच अपने अंदर लाएंगे तो आपको लाइफ बहुत आसान लगेगी। पहली सोच के कारण आप अपने गोल्स को अचीव कर पाएंगे। आप दूसरों के मोहताज नहीं रहेंगे। आपके अंदर अपने फैसले लेने की हिम्मत आएगी, जिसे देखकर दूसरे आपको स्ट्रांग मानने लगेंगे। इसी तरह जब आप सबको अपना दोस्त मानेंगे तो आप में एक पॉजिटिव एटीट्यूड विकसित होगा, जो ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। आपने बहुत बार दूसरों को बोलते हुए सुना होगा कि कभी किसी पर भरोसा मत करना, हर कोई भ्रष्ट है, सब सेल्फिश होते हैं। ऐसे न जाने कितने स्टेटमेंट्स, लेकिन ऐसे स्टेटमेंट से नेगेटिविटी ही फैलती है। जब आप किसी पर ट्रस्ट ही नहीं करेंगे तो अपना गोल कैसे अचीव कर पाएंगे? क्या सारे प्रोफेशनल्स जैसे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, ये सभी समाज की हेल्प नहीं कर रहे हैं? इसलिए पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप कीजिए, तभी आपका माइंड कुछ करने के लिए मोटिवेट होगा और तभी बड़े गोल्स हासिल करने में आप कामयाब हो पाएंगे। Desire for praise gives pain. हर कोई चाहता है कि वो लाइमलाइट में रहे, सब उसकी तारीफ करें। ऑथर कहते हैं कि यही डिज़ायर हमारे दुखों का कारण है। जिस आदमी ने बिना तारीफ के काम करना सीख लिया, वही वास्तव में असली खुशी पाएगा। इसलिए हर हाल में संतुष्ट रहें। कोई आपके काम की तारीफ नहीं भी करता है तो भी नेगेटिव ना हो। दूसरों की तारीफ सुनकर ईर्ष्या से ना भर जाएं, बल्कि बाहर नेचर में देखें। फूल, पक्षी, बादल, भंवरे सब अपनी दुनिया में मस्त हैं। अगर ये किसी दूर जंगल में होंगे तो कोई ना उन्हें देखेगा, ना ही उनकी तारीफ करेगा, लेकिन उन्हें इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो लगातार अपना काम करते हैं और मन ही मन खुश और संतुष्ट रहते हैं। इसी तरह आप भी हमेशा खुश रहें। अपनी खुशी को दूसरों की मर्जी का गुलाम कभी ना बनाएं। ऐसा ना हो कि दूसरा आएगा, आपकी तारीफ करेगा, तभी आप खुश हो पाएंगे, बल्कि डेली कुछ रिचुअल्स अपना लीजिए जो आपको खुश रख सकें। बच्चों के साथ खेलिए, दोस्त के साथ चाय का आनंद लीजिए, म्यूज़िक सुनिए, गाना गाइए, डांस कीजिए। अपनी खुशी का रिमोट कंट्रोल अपने हाथ में रखिए, दूसरों को मत दीजिए। Divide task. बहुत बार ह्यूमंस में झगड़े इसलिए भी होते हैं क्योंकि वो अपने टास्क को सेपरेट नहीं करते। इससे बहुत कन्फ्यूजन होता है। कई बार वो एक दूसरे के टास्क को कर रहे होते हैं और उनका क्रेडिट ना मिलने पर झगड़ा करने लगते हैं। इसलिए सबके टास्क पहले से ही निर्धारित होने चाहिए। घर में बच्चों को भी उनके टास्क पहले ही बता दिए जाने चाहिए। इससे बच्चे पूरी लगन से उन कामों को करेंगे। जैसे बेडरूम साफ करना हो तो ये पहले ही क्लियर कर दें कि किस बच्चे को कौन सी अलमारी साफ करनी होगी। ऐसी प्रोजेक्ट देते समय टीम मेंबर्स को क्लियर कर दें कि उनके साइंटिफिक काम क्या-क्या हैं। ऑथर ने कहा कि जितने भी टास्क हैं उनमें प्यार और दोस्ती भरी होनी चाहिए। इससे वो आसानी से निपट जाएंगे और बोझ भी नहीं लगेंगे।
Achieve real freedom. हमें हमेशा दूसरों के द्वारा जज किए जाने का डर लगा रहता है। अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे तो लोग क्या कहेंगे, अच्छा कॉलेज या कोर्स नहीं लिया तो लोग क्या कहेंगे, अच्छी सैलरी वाली जॉब नहीं मिली तो लोग क्या कहेंगे, और सारी ज़िंदगी हम इसी डर के गुलाम रहते हैं। हम सही मायनों में रियल फ्रीडम एंजॉय ही नहीं कर पाते। बहुत से लोग बिजनेस नहीं लगाना चाहते क्योंकि वो सोचते हैं कि अगर डूब जाएगा तो लोग हंसेंगे, और इसी कारण उन्हें कभी फाइनेंशियल फ्रीडम नहीं मिलती। सारी ज़िंदगी उन्हें पैसों की तंगी रहती है। इससे अच्छा है कि अगर लोगों की चिंता किए बिना अगर वो रिस्क लें तो बेहद अमीर बन सकते हैं। इसलिए दोस्तों, जैसे ही आप लोगों की जजमेंट की चिंता छोड़ देंगे उसी वक्त आपको रियल फ्रीडम मिल जाएगी और आपकी लाइफ में भी खुशियाँ भर जाएंगी। Don't overdo. बहुत से लोग हर काम में अपनी टांग अड़ाते रहते हैं। उन्हें लगता है कि उनके बिना कोई भी काम ठीक से हो ही नहीं सकता। ऐसे घरों में भी कुछ लोग हर काम को खुद देखना चाहते हैं। उन्हें लगता है कि इससे सब लोग उनकी तारीफ करेंगे, लेकिन इसके चक्कर में उनकी लाइफ एक स्लेव की तरह बन जाती है। लोग दो मिनट के लिए उनकी तारीफ तो कर देते हैं, मगर इतने कामों में उलझे रहने के बाद ऐसे आदमी को खुद के लिए ही टाइम नहीं मिलता। वो हमेशा प्रेशर में ही जीता रहता है और यहाँ तक कि उसका ठीक से खाना पीना और सोना भी नहीं हो पाता। इसलिए खुद को इस सोच से मुक्त रखें। खुद को सेंट्रल पिलर ना मानें, बल्कि एक टीम की तरह काम करें। सबको उनका पार्ट करने दें। Accept yourself. खुद को कमियों के साथ एक्सेप्ट करें और खुद से प्यार करना सीखें, क्योंकि कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता। अगर आपके हाथ में है तो उन कमियों में सुधार करते रहिए। ऐसे ही दूसरों की कमियों को ही मत देखते रहिए, बल्कि उन पर पूरा कॉन्फिडेंस रखिए। आज तक उन्होंने जो भी किया है उसके लिए उनका धन्यवाद कीजिए। अगर कुछ कमी है तो सब तरीके से उसके बारे में बात कीजिए। इस तरह से कोई भी आपको डिसलाइक नहीं करेगा। Courage to be normal. बहुत बार हम स्पेशल बनना चाहते हैं, लेकिन ये भी हमारे दुखों का ही कारण बन जाता है। अगर हम स्पेशल नहीं बन पाते हैं तो हम खुद को भी क्रिटिसाइज़ करने लग जाते हैं। इसलिए स्पेशल बनने से अच्छा है नॉर्मल बनना। बहुत से लोग कुछ अचीव कर लेने के बाद बहुत बदल जाते हैं, उनमें घमंड आ जाता है, लेकिन इससे होता क्या है? क्या लोग उनकी पूजा करने लगते हैं? बिल्कुल भी नहीं, उल्टा उनसे दूर हो जाते हैं और धीरे धीरे ऐसे लोग अकेले पड़ जाते हैं। बुरे वक्त में भी कोई उनका साथ नहीं देता। याद रखिए कि पैसा, पावर या शोहरत कभी भी आपका हाल चाल नहीं पूछेंगे, बल्कि जिंदा लोग ही आपकी खोज खबर लेंगे। इसलिए पैसा और पावर पाकर भी नॉर्मल रहिए, राजा बनकर भी ऋषि जैसी सोच रखिए। यही असली खुशी का रहस्य है। Life is a series of moments. ज़िंदगी छोटे छोटे पलों से बनी हुई है और ये पल गुजरते रहते हैं। अगर अभी आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम है तो निराश मत हो जाइए, क्योंकि ये मोमेंट्स बीत जाएंगे और नए मोमेंट्स नया फ्यूचर लेकर आएंगे। अगर किसी को बिजनेस में असफलता मिल गई हो तो ये नहीं सोचना चाहिए कि सारी ज़िंदगी बर्बाद हो गई।
क्योंकि कुछ पल बर्बाद हो सकते हैं, लेकिन सारी ज़िंदगी नहीं। थोड़ा समय गुजर जाने दीजिए और आप देखेंगे कि नए पल नई खुशखबरी लेकर आ जाएंगे। कभी भी सर्दी का मौसम बना नहीं रहता, बल्कि गर्मी और बसंत भी आते हैं। इसलिए हर मौसम में खुश रहना सीखिए। दोस्तों, उम्मीद है आपको courage to be disliked book की समरी पसंद आई होगी। तो अपने सुझाव और विचार हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसी नई बेहतरीन और motivational बुक की समरी के साथ। Thanks for watching.